Hey guys, welcome to my channel the engineering buddy. I hope आप सभी ने कॉलेज का लिस्ट अच्छे से प्रिपेयर कर लिया होगा। एंड आज आज आपका तो फाइनल मेरिट लिस्ट निकल गया होगा एंड कल से कैप राउंड वन स्टार्ट होने वाला है। सो, जिन्होंने अभी तक कॉलेज का लिस्ट प्रिपेयर नहीं किया, प्लीज़ अच्छे से कॉलेज का लिस्ट बना ले, बहुत केयरफुली कॉलेज का लिस्ट बनाए। एंड ऑल्सो आप सभी को सारे लोग, सारे यूट्यूबर लोग जो बोलते होंगे कि कॉलेज का लिस्ट बहुत अच्छे से बनाना, उसके पीछे आपको आज इस वीडियो में रीज़न पता चलेगा कि क्यों सभी लोग बोलते हैं कि कॉलेज का लिस्ट अच्छे से प्रिपेयर करना वो ना कुछ गड़बड़ हो सकता है। तो आज की वीडियो में आपको इसके बारे में पता चल जाएगा क्यों सब लोग ऐसा बोलते हैं। एंड ऑल्सो मैं, अगर आप INGEENEERING स्टूडेंट हो और मेरे वीडियो को देख रहे हो तो मैं एक, आपको एक बात बता दूं कि मैं इस सीईटी प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद, आप लोग एडमिशन होने के बाद, मैं INGEENEERING का फर्स्ट ईयर का सिलेबस भी कवर करने वाला हूँ इस चैनल पे। सो, अगर आप अभी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले तो आपको अच्छा रहेगा, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूँ कि फर्स्ट ईयर में क्या-क्या, क्या-क्या इंपॉर्टेंट रहता है, क्या-क्या मिस्टेक नहीं करनी चाहिए, कौन-कौन से सब्जेक्ट पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए जो आपको फोर्थ ईयर तक या आगे तक काम आएगा। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। So let's start the video. So आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं auto freeze kya hota hai, self freeze kya hota hai और not freeze kya hota hai. So what is auto freeze? तो जैसे कि आप मान लो आपने <coughs> सॉरी सो जैसे कि आप मान लो आपने कॉलेज का लिस्ट बनाया, ठीक है, एंड आपने एक कॉलेज जो फर्स्ट नंबर पे आपने जो डाला है, अगर वही कॉलेज आपको मिल जाए तो auto freeze हो जाएगा। मीन्स आप सेकेंड राउंड के लिए एलिजिबल नहीं रहोगे, आपको वही कॉलेज लेना पड़ेगा, वो auto freeze हो जाएगा। इसीलिए आप सभी को बोल रहे हैं कि कॉलेज का लिस्ट अच्छे से प्रिपेयर करना, क्योंकि अगर आपको आ, समझो आपने आपका जो सीईपी कॉलेज है, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए, वो सेकेंड राउंड सेकेंड नंबर पे डाल दिया, ठीक है, और फर्स्ट नंबर पे कोई छोटा कॉलेज डाल दिया जो आपको परसेंटाइल में आराम से मिल जाएगा, बट तो आपको सी ओ ई पी नहीं मिला, आपको फर्स्ट वाला मिल गया, बट आपको लेना था सी ओ ई पी, तो आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि आपको फर्स्ट राउंड फर्स्ट लिस्ट वाला मिल गया कॉलेज, सो आपको ऑटो ये auto freeze हो जाता है, फिर आप चेंज नहीं कर सकते, आपको वही लेना पड़ेगा। सो इसलिए आपको बोला जाता है कि अच्छे से कॉलेज का लिस्ट प्रिपेयर कीजिए। सो auto freeze के बारे में आप समझ गए होंगे। सो अब बात करते हैं self freeze के बारे में। सो जैसे कि आप सो जब जैसे कि आपने अच्छे अच्छे कॉलेज स्टार्टिंग में डाले हो, जैसे कि सेकेंड नंबर से बेटर जो फर्स्ट नंबर पे कॉलेज डालोगे वो बेटर रहना चाहिए सेकेंड नंबर से, वैसे थर्ड से बेटर सेकेंड का सेकेंड कॉलेज होना चाहिए। तो अगर आप वो फॉर्मेट में डाले हो और आप समझो कि आपको थर्ड नंबर का कॉलेज आपको मिल गया है। एंड इस अगर आप चाहते हो कि ये कॉलेज अच्छा है, मतलब अगर आपको प्रॉब्लम नहीं है कॉलेज में, तो आप इसको Self Freeze करके एडमिशन ले सकते हो। आप Self Freeze कर दोगे तो आपको इसमें एडमिशन, मतलब इसमें एडमिशन लेना पड़ेगा, फिर आप सेकेंड राउंड के लिए एलिजिबल नहीं रहोगे। सो Self Freeze मतलब जो आपको जैसे कोई कॉलेज आया और आपको लगता है कि हाँ मेरे लिए सही कॉलेज है, सो आप उसको Self Freeze कर दे, आप उसमें जाके एडमिशन ले ले फिर। सो आप समझ ही गए होंगे Self Freeze के बारे में एंड auto freeze के बारे में। सो अब बात करते हैं Not Freeze के बारे में। सो ये इंपॉर्टेंट है। सो Not Freeze, तो जैसे कि आप समझो आपको आ, कोई लास्ट समझो सेवेंथ सेवन नंबर का कॉलेज आपको मिला, ओके, एंड आपको लगता है कि मुझे आ, से ये फर्स्ट टू सिक्स में कोई कॉलेज मिलता तो मेरे को अच्छा रहता, ठीक है। तो आप Not Freeze ये कॉलेज को आप ये सेकेंड राउंड में भी आप आ, एक बार फिर से ट्राई करना चाहते हो कि मैं फिर से ट्राई करूँगा, मेरे को इससे अच्छा कॉलेज मिल सकता है, तो आप इसको Not Freeze पे जा सकते हो, मीन्स बेटरमेंट पे। तो आप ये सेवेंथ कॉलेज को Not Freeze करके सेवेंथ नंबर पे जो आपको कॉलेज मिला है उसको Not Freeze करके आप उस कॉलेज को होल्ड पे कर सकते हो, मीन्स बेटरमेंट के लिए जा सकते हो। जैसे कि मैंने ये सेवन सेवेंथ कॉलेज मेरे को मिला, सेवेंथ नंबर का कॉलेज, ठीक है, मैंने इसको Not Freeze कर दिया, मीन्स मैंने इसको होल्ड पे डाल दिया। अगर मुझे आ, फिर मतलब, और एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट, Not Freeze में आप कॉलेज का लिस्ट चेंज नहीं कर सकते। समझो जो फॉर्मेट आपने कैप राउंड वन में डाला था, जो फर्स्ट नंबर पे, सेकंड नंबर पे या थर्ड या फोर्थ जैसे डाला था ना, वैसे ही रहेगा। Not Freeze में कॉलेज चेंज नहीं होता है, कॉलेज का लिस्ट आप थोड़ा भी चेंजेस नहीं कर सकते, वैसे ही रहेगा, सेम रहेगा। और उसमें आपको अगर सिक्स नंबर पे, मतलब कि जैसे सेवेंथ नंबर आपको मिला है, ठीक है, और अगर आपको फोर्थ या थर्ड नंबर आपको मिल गया सेकेंड कैप में, ठीक है, तो आप ये सेवेंथ नंबर का कॉलेज फिर से नहीं ले सकते, ये आपका चले जाएगा। आपको वही कॉलेज लेना पड़ेगा जो फिर से कैप राउंड टू में मिला है आपको। अगर आपको कैप राउंड, अगर आप Not Freeze करके कैप राउंड टू में जाते हो और अगर आपको एक भी कॉलेज नहीं मिलता है, सो आपने जो कॉलेज को होल्ड पे किया था वो कॉलेज आपका एकदम होल्ड रहेगा, सेफ रहेगा, आप उसमें जाके एडमिशन ले सकते हो। सो आपको आ, मैं शॉर्टली एक्सप्लेन करने का ट्राई किया हूँ, सो आई होप आपको समझ आ गया होगा। एंड प्लीज़ अगर आप अच्छे से कॉलेज प्रिपेयर करोगे सो आपको कम परसेंटाइल में भी अच्छा कॉलेज मिल जाएगा। सो बस यही ध्यान से कीजिए। And that's it for the video. And if you like this video, hit the like, do subscribe the Engineering Buddy, and thank you for watching.